दोस्तों, बॉलीवुड में हर साल कई फ़िल्में बनती है, जिनमें से कुछ फ़िल्में ऐसी होती है जिनकी स्टोरी लगभग सेम होती है कुछ चेंजेस के साथ, या फिर उनका कॉन्सेप्ट जो है वो टॉपिक जो है वो लगभग बिल्कुल सेम होता है। हम आज इसी तरह की कुछ फ़िल्मों की इस वीडियो में बात करेंगे। सबसे पहले बात करेंगे humraz मूवी की, जो कि 1967 में रिलीज़ हुई थी। राजकुमार विमी और सुनील दत्त मुख्य भूमिकाओं में थे और इस मूवी को डायरेक्ट किया था बी आर चोपड़ा जी ने। राजकुमार और विमी जो है एक दूसरे से मोहब्बत करते हैं। राजकुमार के मौत की खबर आ जाती है। विमी को राजकुमार से एक छोटी बेटी भी है जो कि अनाथ आश्रम में पल रही है। अचानक विमी की मुलाकात होती है सुनील दत्त से। सुनील दत्त को विमी से मोहब्बत हो जाती है। पिता के कहने पर विमी सुनील दत्त से ब्याह कर लेती है। बाद में पता चलता है कि राजकुमार जिंदा है। इस तरह से कुछ उतार चढ़ाव है फिल्म में और लास्ट में इस मूवी में विमी की मौत हो जाती है। इस तरह की एक स्टोरी थी जिस फिल्म में, वो थी imtihan, जो कि 1994 में रिलीज़ हुई थी। इस मूवी के मुख्य भूमिकाओं में थे सनी देओल, रवीना टंडन और सैफ अली खान। डायरेक्ट किया था इसे हरि बवेजा जी ने। इस मूवी में की भी स्टोरी लगभग वैसी थी कि सनी देओल और रवीना टंडन एक दूसरे से मोहब्बत करते हैं। सनी देओल के मौत की खबर आ जाती है। इसमें भी सेम रवीना टंडन को एक बेटी है जो कि अनाथ आश्रम में पल रही है। रवीना टंडन की मुलाकात होती है सैफ अली खान से और रवीना टंडन पिता के कहने पर सैफ अली खान से शादी कर लेती है। सनी देओल जिंदा है और वापस आते हैं। इसी तरह से ही कुछ उतार चढ़ाव है, पर इसकी एंड में थोड़ा सा चेंज था। अब बात करेंगे दूसरी मूवी की जिसका नाम था Avtar, जो कि 1983 में रिलीज़ हुई थी। Rajesh Khanna, शबाना आजमी, सचिन पिलगांवकर ने इसमें मुख्य भूमिकाएं निभाई थी। डायरेक्ट किया था मोहन कुमार जी ने। इस मूवी की स्टोरी में था कि जब माँ बाप अपने बच्चों के लिए सब कुछ निछावर कर देते हैं, पर वही बच्चे जब बड़े होते हैं, शादी कर लेते हैं और उनके माँ बाप जब बूढ़े हो जाते हैं तो बूढ़े माँ बाप उनके लिए बोझ बनते हैं। पर वो जिस बच्चे को जो पैदा नहीं किया है, पाल पोस कर सिर्फ बड़ा किया है, वो बच्चा ईमानदारी दिखाता है। जो रोल था सचिन पिलगांवकर का था। इसी तरह की ही मूवी थी baghban, जो कि तो 2003 में रिलीज़ हुई थी। Amitabh bachchan, हेमा मालिनी और सलमान खान ने मुख्य भूमिकाएं निभाई थी। इसमें भी ऐसे ही दिखाया गया था। डायरेक्टर थे इस मूवी के रवि चोपड़ा। इसमें भी दिखाया गया था कि Amitabh bachchan और हेमा मालिनी के बच्चे जब जवान है और जब Amitabh bachchan कमाते नहीं हैं तो माँ बाप उनके लिए बूढ़े, उनके लिए बोझ बन जाते हैं। पर सलमान खान जिन्हें उन्हें पास पोस कर बड़ा किया था, वो उनका एंड तक साथ देता है। बात करेंगे अगली मूवी की जो 1965 में रिलीज़ हुई थी, जब जब फूल खिले। नंदा और शशि कपूर ने इस मूवी में मुख्य भूमिकाएं निभाई थी। डायरेक्टर थे सूरज प्रकाश जी। इस मूवी में दिखाया गया था कि एक अमीर घराने की लड़की पहाड़ों पर घूमने आती है और इसे उसे एक बहुत ही गरीब पहाड़ी लड़के से मोहब्बत हो जाती है और वो उससे शादी करना चाहती है। इसी तरह की ही एक मूवी है जो बनाई गई थी, जिसका नाम था raja hindustani, जो कि 1996 में रिलीज़ हुई थी। आमिर खान और करिश्मा कपूर ने मुख्य भूमिकाएं निभाई थी इस मूवी में। इस मूवी में भी ऐसे ही दिखाया गया था कि करिश्मा कपूर अमीर घराना के घराने की लड़की है, उसे गरीब पहाड़ी लड़के आमिर खान से मोहब्बत हो जाती है। इसे डायरेक्ट किया था धर्मेश दर्शन जी ने। अगली मूवी थी मूवी है khel khel me, जो कि 1975 में रिलीज़ हुई थी। ऋषि कपूर, नीतू सिंह, राकेश रोशन और अरुणा ईरानी थे इस मूवी के लीड रोल में और इसे इस मूवी को डायरेक्ट किया था रवि टंडन जी ने। इसमें था कि कैसे ऋषि कपूर और ऋषि कपूर, नीतू सिंह, राकेश रोशन अनजाने में एक खतर बहुत ही बड़ी मुसीबत में फंस जाते हैं। उससे निकलने के लिए वो क्या-क्या करते हैं और कैसे निकलते हैं, यही दिखाया गया था इस मूवी में। इसी तरह की ही एक मूवी बनी थी Khiladi, जो कि 1992 में रिलीज़ हुई थी। अक्षय कुमार, आयशा जुल्का और दीपक तिजोरी थे इसकी मुख्य भूमिकाओं में और इस मूवी को डायरेक्ट किया था अब्बास मस्तान जी ने। इसमें भी ऐसे ही था कि अक्षय कुमार, आयशा जुल्का, दीपक तिजोरी अनजाने में एक मुसीबत में फंस जाते हैं और फिर उसमें से कैसे निकलते हैं। अगली मूवी है अग्नि साक्षी, जो कि 1996 में रिलीज़ हुई थी। इस मूवी में नाना पाटेकर, मनीषा कोइराला और जैकी श्रॉफ ने मुख्य भूमिकाएं निभाई थी और इस मूवी को डायरेक्ट किया था पृथु घोष जी ने। इसमें दिखाया गया था कि मनीषा कोइराला और नाना पाटेकर पति पत्नी है। नाना पाटेकर जो कि बहुत ही ज़्यादा शक्की मिजाज के हैं, मनीषा कोइराला को बहुत ही ज़्यादा तकलीफ देते हैं, मारते पीटते हैं। तंग आकर मनीषा कोइराला घर से भाग जाती है। उसकी मुलाकात होती है जैकी श्रॉफ से। जैकी श्रॉफ का मनीषा कोइराला से मोहब्बत हो जाती है। उसे कुछ बिना बताए ही वो उससे ब्याह कर लेती है। नाना पाटेकर जिंदा है, वापस आ जाते हैं। इस तरह बहुत सारे उतार चढ़ाव के बाद हैप्पी एंडिंग होती है। नाना पाटेकर की मौत होती है और जैकी श्रॉफ और मनीषा कोइराला का मिलन होता है। इसी तरह की ही एक मूवी बनाई गई थी दरार, जो कि 1996 में रिलीज़ हुई थी। अरबाज़ खान, जूही चावला और ऋषि कपूर ने इसमें मुख्य भूमिकाएं निभाई थी। अरबाज़ खान डायरेक्टर थे इसके अब्बास मस्तान जी। इस मूवी में अरबाज़ खान और जूही चावला एक दूसरे से मोहब्बत करते हैं, शादी कर लेते हैं। अरबाज़ खान बहुत ही ज़्यादा शक्की मिजाज के हैं, जूही चावला को बहुत ही ज़्यादा मारते पीटते हैं। जुल्मों से तंग आकर जूही चावला भाग निकलती है। मुलाकात होती है ऋषि कपूर से, ऋषि कपूर उससे शादी कर लेते हैं। अरबाज़ खान जिंदा वापस आते हैं। उतार चढ़ाव के बाद मूवी ख़त्म होती है। 1973 में एक मूवी रिलीज़ हुई थी आ गले लग जा। अगली मूवी शशि कपूर, शर्मिला टैगोर, शत्रुघ्न सिन्हा, ओम प्रकाश ने मुख्य भूमिकाएं निभाई थी और इस मूवी को डायरेक्ट किया था मनमोहन देसाई जी ने। इस मूवी में दिखाया गया था शर्मिला टैगोर जो कि बहुत ही अमीर घराने से है और शशि कपूर जो कि बहुत ही गरीब है, दोनों एक दूसरे से मोहब्बत करते हैं, पर बीच में विलेन बनता है बेटी का, लड़की का बाप, जो कि इन दोनों का मिलन नहीं होने देता है। इसी तरह की एक मूवी बनाई गई थी प्यार झुकता नहीं, जो कि 1985 में रिलीज़ हुई थी। मिथुन चक्रवर्ती, पद्मिनी कोल्हापुरी और डैनी थे इस मूवी के मुख्य भूमिकाओं में। अमीर घराने की पद्मिनी कोल्हापुरी गरीब मिथुन चक्रवर्ती से मोहब्बत करती है। डैनी को ये बात अच्छी नहीं लगती है और वो किसी तरह दोनों को अलग करता है, पर बाद में दोनों मूवीज़ में हैप्पी एंडिंग हो जाती है। अगली मूवी है एक फूल दो माली, जो कि 1969 में रिलीज़ हुई थी। इसकी मुख्य भूमिकाओं में थे संजय खान, साधना और बलराज साहनी और इसी इस मूवी को डायरेक्ट किया था देवेंद्र गोयल जी ने। इस मूवी में दिखाया गया था कि संजय खान और साधना एक दूसरे से मोहब्बत करते हैं। संजय खान के मौत की खबर आ जाती है, साधना प्रेग्नेंट है, वो खुदकुशी करने की कोशिश करती है। बलराज साहनी उसे खुदकुशी करने से बचा लेते हैं और उसे अपना कर उसके बच्चे को अपना नाम दे देते हैं। इसी तरह की ही एक मूवी बनी थी घर का चिराग, जो कि 1989 में रिलीज़ हुई थी। Rajesh Khanna, चंकी पांडे और नीलम कोठारी थे इस मूवी की मुख्य भूमिकाओं में। इसे डायरेक्ट किया था सिकंदर भारती जी ने। इसमें भी ऐसे ही दिखाया गया था, नीलम कोठारी और चंकी पांडे एक दूसरे से मोहब्बत करते हैं। चंकी पांडे के मौत की खबर आ जाती है और Rajesh Khanna उसे अपना लेते हैं। अगली मूवी है हम है कमाल के, 1993 में रिलीज़ हुई थी। कादर खान और अनुपम खेर थे मुख्य भूमिकाओं में। इस मूवी में दो दोस्तों की कहानी है, एक अंधा है और एक बहरा है, कादर खान और अनुपम खेर, और दोनों अनजाने में ही एक मुसीबत में फंस जाते हैं, बहुत ही गंदी, उसमें से कैसे निकलते हैं ये इस मूवी की कहानी थी। इसी तरह की ही मूवी बनाई गई थी प्यारे मोहन, जो कि 2006 में रिलीज़ हुई थी। दो दोस्तों की कहानी, विवेक ओबेरॉय और फरदीन खान थे इस मूवी में। इस दोनों अनजाने में एक मुसीबत में फंस जाते हैं और उससे कैसे निकलते हैं अंधे और बहरे होने के बावजूद भी, वो दोनों मूवीज़ की कहानी इसी तरह की ही थी। अब बात करेंगे अगली मूवी की। अगली मूवी थी मूवी है राम और श्याम, जो कि 1967 में रिलीज़ हुई थी। दिलीप कुमार, वहीदा रहमान और मुमताज़ थे मुख्य भूमिकाओं में। दिलीप कुमार का डबल रोल था, एक बिल्कुल टपोरी तरह का था और एक बहुत ही ज़्यादा डिसेंट तरीके का था। इसी तरह की ही कहानी बनाई गई थी दूसरी फिल्म में seeta aur geeta, जो कि 1972 में रिलीज़ हुई थी। हेमा मालिनी ने डबल रोल किया था, एक बिल्कुल टपोरी टाइप की और एक बहुत ही ज़्यादा मॉडर्न। इसी तरह की तीसरी मूवी भी थी 1989 में चालबाज़। श्रीदेवी का डबल रोल था, एक बिल्कुल टपोरी और एक बिल्कुल मॉडर्न। बाद में इस तरह की और भी कुछ movies बनाई।